Finally guys Battleground mobile India भी प्ले स्टोर पे आ चुका है और ये भी अनबैन भी हो चुका है। और फाइनली देख सकते हो हमने यहाँ पे गेम को ओपन कर लिया है, ये लॉबी में हूँ मैं हूँ। और आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि हम BGMI Battleground mobile India को कैसे खेल सकते हैं, किस तरीके से प्ले कर सकते हैं, इसके बारे में जानेंगे। इसके पूरे ग्राफिक्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा, कंट्रोल वगैरह सारा कुछ सभी के बारे में आपको देखने को मिल जाएगा। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखो। दोस्तों यहाँ पे देखो आपको पूरा मैप मिल जाता है। ये अभी टीडीएम मोड में है, इस पे हम क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आ, ये देखो आपको स, आ, दो आ, यहाँ पे ये मिलेंगे, रैंकेड और एक अनरैंकेड है। तो अगर आप रैंकेड को प्ले करते हो तो यहाँ पे आपका माइनस और प्लस लगता है। अगर गेम को अच्छे से प्ले करते हो तो प्लस लगेगा, अच्छा से गेम प्ले नहीं जाता है तो माइनस लग जाएगा। अनरैंकेड पे अगर आप कोई गेम प्ले करते हो तो इसमें कुछ भी आपको माइनस प्लस नहीं लगने वाला है, ठीक है। आ, एक तरह से आप सीखने के लिए इसे खेल सकते हो। अनरैंकेड में ऊपर में देखो, अगर ये देखो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको टीडीएम भी मिल जाता है। टीडीएम अगर आप शुरू से स्टार्ट कर रहे हो, कभी आपने गेम को प्ले नहीं किया है तो आप टीडीएम खेल के चेक कर सकते हो। यहाँ पे अपने गेम प्ले को बेटर बना सकते हो। उसके बाद यहाँ से हम कट कर देते हैं। सो, ये अभी टीडीएम मोड पे है, हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो मैच स्टार्ट हो जाएगा। इससे पहले आपको कंट्रोल के बारे में जान लेना ज़रूरी है। तो हमें क्या करना है, कंट्रोल्स करने के लिए यहाँ पे देखो ये एक ऑप्शन मिलता है छोटा सा, इस पे आपको क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहीं पे क्लिक कर लेना है। तो गाइज़ आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ग्राफिक्स एंड ऑडियो का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखो सबसे पहले तो आप यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर सकते हो। ये देखो आ, ये थोड़ा लाइट कलर है, ठीक है। उसके बाद ये डाउन, इस तरीके से आपको जो भी कलर पसंद आए उसमें यहाँ पे आप प्ले कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखो आ, ये आपके मोबाइल के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। ये देखो हमने स्मूथ और हाई कर रखा है, तो मैं इसी पे गेम को प्ले करता हूँ। नीचे आएंगे तो ये जोन आपको किस तरीके से दिखाई देगा वो सभी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सो आप इसे अपने अनुसार जो जो भी कलर आपको यहाँ पे पसंद आता है उसमें आप रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कस्टमाइजेशन बटन का ऑप्शन आता है, हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आप देखो कस्टमाइज़ का एक ऑप्शन आ रहा है, इसमें आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखो मैंने कुछ इस तरीके से कस्टमाइज़ कर रखा है। ये देखो ट्रिगर बटन ऊपर में मैंने दोनों ट्रिगर बटन एक ही साथ डाल रखा है। मैं थ्री फिंगर खेलता हूँ, आपको जो भी जिस फिंगर से भी अच्छा लगे, टू फिंगर कोई खेलता है, कोई चार फोर फिंगर खेलता है, मैं थ्री फिंगर से खेलता हूँ। तो मैंने इस तरीके से कस्टमाइज़ कर रखा है। और यहाँ पे देखो आ, ये सब है मोड होने का, ये आ, खड़े होने का, ये सब जंपिंग वगैरह सारा कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। ये है कार या एग्ज़िट, और ये स्कोप मिल जाएगा।
और यहाँ पे ये जो है रनिंग वाला जो बटन है वो मिलेगा और ये पिक है, ठीक है। सो, अगर आप सेटिंग कर लेते हो उसके बाद आपको यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ये सारा सेटिंग जो है सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से हम बैक आते हैं। अब दोस्तों इसमें आपको कुछ ज़्यादा सेटिंग्स करने की ज़रूरत नहीं है, अब नॉर्मली आप यहाँ पे गेम को प्ले कर सकते हो। हम स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो दोस्तों हमने टेडियम को स्टार्ट किया है। चलो इसको मैं प्ले करके आपको दिखाता हूँ। और अभी दोस्तों नया वाला एक मैप आया है, वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। सबसे पहले तो आपको नोटिस मिलेगा, इसको आपको ओके करना है और इस तरीके से कुछ आप यहाँ पे गेम को प्ले कर सकते हो। ये देखो मेरा ट्रिगर बटन ऊपर में है। तो गाइस कुछ इस तरीके से यहाँ पे गेम प्ले चल रहा है, आप देखो। और बेसिक बटन भी आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे यही सारे बेसिक बटन आपको देखने को मिल जाएगा। तो हमारा फाइनली गेम चल रहा है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे बेसिक बटन आप देख सकते हो, नॉर्मल ये पिक वाला है। और उस अगर आपको इसको इनेबल नहीं करने आता है तो सीधे आप यहाँ से सेटिंग पे क्लिक करो। आपको थोड़ा सा नीचे जाना है तो यहाँ पे ये देखो को ये पिक वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे डिसेबल रहेगा, आपको इनेबल कर देना है तो ये इनेबल हो जाएगा। ये नॉर्मली हमें यहाँ पे आ, आ, ये देखो ट्रिगर बटन मिलता है, पिक वाला ऑप्शन है, इससे हम कैरेक्टर को इधर उधर मूव कर सकते हैं, लेफ़्ट राइट। उसके बाद यहाँ पे स्कोप है, मैप वाला ऑप्शन आ रहा है, ये आई है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जंप, बैठना वगैरह और सोने वाला पूरा इफेक्ट आपको यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे रिलोड का है, गन रिलोड कर सकते हो और नेट वगैरह कर सकते हो। ऊपर में आपको मैप देखने को मिलता है। माइक यहाँ से ऑन ऑफ करोगे और यहाँ से ऑल पे आप कर सकते हो। तो कुछ ये सेटिंग्स था BGMI के अंदर जो कि मैंने आपको दिखाया है। इस तरीके से आप यहाँ पे गेम प्ले कर सकते हो। जब तक आप सेटिंग को नहीं जानोगे तब तक आप गेम प्ले भी नहीं कर पाओगे। सो I hope मैंने आपको इस वीडियो में पूरा कुछ क्लियर किया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।